कोरोना काल में राज्य दर राज्य कहर झेल रहे हैं। महाराष्ट्र से लेकर दिल्ली, मध्य प्रदेश और यूपी जैसे राज्यों पर कोरोना की मुसीबत भीषण है। Aaj Tak पर आठ राज्यों के सीएम एक साथ एक मंच पर आए। क्या उनका प्लान है, क्या रणनीति है, सुनिए।
हम लोगों को जब देश के अंदर लॉकडाउन की आवश्यकता थी उस समय लॉकडाउन आवश्यक था, आज लॉकडाउन की कोई आवश्यकता नहीं है। और हम लोगों ने इस बारे में पहले से व्यवस्था बना दी है। पहले दिन से ही हम लोग हम लोगों ने व्यवस्था कर दी कि जहां 500 से ज़्यादा एक्टिव केस जिस जनपद में हो या जिस जनपद में 100 पॉजिटिव केस पर डे आ रहे हैं, वहां पर आप नाइट कर्फ्यू लगाइए, यानी कोरोना कर्फ्यू, रात्रि 9 बजे से सुबह 6 बजे तक। आवश्यक सेवाओं की आपूर्ति उस दौरान वहां अनवरत होता रहे, इस बात को ध्यान रखा जाए। हमने बेसिक शिक्षा परिषद और माध्यमिक शिक्षा परिषद के सभी स्कूल कॉलेजेज को, यानी 12वीं तक के सीनियर सेकेंडरी लेवल तक के सभी स्कूल कॉलेजेज को हम लोगों ने 30 अप्रैल तक के लिए पहले ही बंद कर दिया है। क्लब और कोचिंग को आज हम, हम लोगों ने बंद करने के लिए कहा है। इसके अलावा कोई भी मांगलिक कार्यक्रम, कोई भी पब्लिक के कार्यक्रम, अगर वह बंद सभागार है तो 50 से अधिक लोग उसमें एकत्र न हो, खुले मैदान में है तो 100 से ज्यादा लोग एकत्र न हो, लेकिन शर्त यह कि हर एक के पास मास्क होना चाहिए। जो सर्विस के साथ जुड़े हुए लोग हैं उनके हैंड ग्लव्स होने चाहिए, सैनिटाइजर होना चाहिए। इन शर्तों के साथ वहां पे कोविड के जो प्रोटोकॉल हैं उसको पालन करते हुए इसके साथ ही हम परमिशन दे रहे हैं और इनको हम लागू कर रहे हैं। हमने कंटेनमेंट जोन को सख्ती से लागू करने की कार्रवाई प्रारंभ की है। कंटेनमेंट जोन में एक कोविड कोविड पॉजिटिव पेशेंट, एक कोविड पॉजिटिव कहीं से आ रहा है तो 25 मीटर का रेडियस को हम कंटेनमेंट जोन के साथ जोड़ रहे हैं। जहां पर दो से ज्यादा कोविड पॉजिटिव आ रहे हैं, 50 मीटर का रेडियस हम लोग ले रहे हैं। हाई राइज बिल्डिंग है तो फ्लोर वाइज हम इसको कंटेनमेंट जोन के दायरे में ले रहे हैं। वहां पर आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति के अलावा बाकी अन्य गतिविधियों को पूरी तरह प्रतिबंधित किया गया है।
पब्लिक एड्रेस सिस्टम प्रदेश के अंदर 4000 से अधिक स्थानों पर है जहां पे अवेयरनेस के कार्यक्रम लगातार चल रहे हैं। लेकिन इस सब के बावजूद इन्फोर्समेंट की भी कार्रवाई हो रही है। मास्क न लगाने पर, अनावश्यक भीड़ भाड़ होने पर हम लोग वहां पे कार्रवाई भी कर रहे हैं। अकेले कल छप्पन हजार से अधिक चालान काटे गए थे उत्तर प्रदेश के अंदर। ये सब कार्रवाई भी साथ साथ चल रही है। देखिए, आर्थिक गतिविधियों को रोकने से एक कॉमन मैन प्रभावित होता है, एक गरीब पीड़ित होता है, स्ट्रीट वेंडर प्रभावित होता है। हम लोगों ने उसके लिए व्यवस्था दी है कि बाजारों में भीड़ भाड़ ना हो, स्ट्रीट वेंडर जहां पर हैं, फल मंडी है, सब्जी मंडी है, आप इनको खुले स्थान पर लगवाने की व्यवस्था करवाइए, सैनिटाइज करिए। सैनिटाइजेशन की, स्वच्छता की कार्रवाई युद्ध स्तर पर प्रदेश के अंदर चल रही है। लेकिन हम पूरी तरह बंद कर दें आर्थिक गतिविधियों को, एक कॉमन मैन प्रभावित होता है, एक सामान्य नागरिक प्रभावित होता है, एक मजदूर प्रभावित होता है, एक कूली प्रभावित होता है, उसके सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा होता है। तो हम बचाएंगे भी, यानी व्यक्ति की के जीवन को भी बचाएंगे और उसकी आजीविका को भी बचाना है। ये दोनों कार्यक्रम एक साथ लेकर के चलेंगे। नाइट कर्फ्यू, जिसको हम कोरोना कर्फ्यू के रूप में ले रहे हैं, इसको हम कड़ाई से लागू कर रहे हैं। कंटेनमेंट जोन को कड़ाई से लागू कर रहे हैं। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को 30 से 35 का एवरेज लेते हुए 100% उनकी टेस्टिंग की व्यवस्था, आरटीपीसीआर के टेस्ट को 60 से 70 फीसदी तक करने, 30 से 40 फीसदी एंटीजन टेस्ट करने की व्यवस्था के साथ हम इसको जोड़ रहे हैं। लेकिन लॉकडाउन की तरफ हम लोग जाने पर कोई विचार नहीं कर रहे हैं, लॉकडाउन की तरफ जाना भी नहीं चाहिए।
पिछले एक साल में हम दिल्ली वालों ने ये चौथी लहर का सामना कर रहे हैं। सबसे पहली पीक आई थी दिल्ली के अंदर पिछले साल जून के महीने में, जब लगभग चार साढ़े चार हजार के करीब केस पीक कर किए थे। उसके बाद दूसरी पीक आई थी सितंबर के महीने में, जब लगभग पाँच हजार के करीब केस पहुंचे थे। फिर केस कम हुए और 11 नवंबर को पिछले साल साढ़े आठ हजार केस आए थे। उसके बाद से केसेस लगातार कम हो रहे थे, कम हो रहे थे, कम हो रहे थे और मार्च तक आते आते सौ सवा सौ के करीब दिल्ली में केस रह गए थे। अब पिछले दस दिन में अचानक इतनी तेजी से केस बढ़े हैं और केवल दिल्ली नहीं पूरे देश के अंदर केस बढ़े हैं। आज दिल्ली में पिछले 24 घंटे में 10,732 केस आए हैं, यानी कि नवंबर की जो पीक थी साढ़े आठ हजार केस की, उससे भी कहीं बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो अब एक तो ये देखने वाली बात है, अगले कुछ दिनों में हमें ये देखना होगा कि ये पीक आखिर कहाँ जाके रुकती है और कब ये डाउनवर्ड ट्रेंड चालू होता है, क्योंकि अभी तो पूरी सिचुएशन कंट्रोल में है। जो हॉस्पिटल के बेड्स हैं, वेंटिलेटर्स हैं, ऑक्सीजन है, आईसीयू बेड्स हैं, ये स्थिति मोटे मोटे अभी तो कंट्रोल में है। लेकिन अगर केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और बहुत ज़्यादा अगर मेडिकल हेल्थ सिस्टम के ऊपर अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेन आता है तो चिंता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी हम लोगों की। इतना लोग आपस में मिलेंगे जुलेंगे, कम मिलेंगे जुलेंगे, कम इंटरेक्शन होगा, उतना कोरोना स्लो हो जाएगा। लेकिन जैसे ही कभी ना कभी तो ज़िंदगी में लॉकडाउन ख़त्म होगा ना, ज़िंदगी भर तो लॉकडाउन के से ज़िंदगी चल नहीं सकती। जिस दिन आप लॉकडाउन ख़त्म करेंगे, लोग वापस सड़क पे आएंगे, लोग वापस काम पे जाएंगे, फिर से कोरोना बढ़ जाएगा। तो लॉकडाउन कब इस्तेमाल करना चाहिए? मेरा अपना ये मानना है कि जब आपकी हेल्थ फैसिलिटीज़ अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेन हो गई है और ये बर्दाश्त नहीं कर पा रही है, तब आपको लॉकडाउन लगा के अपने लिए you buy some time for yourself, आप अपने लिए थोड़ा सा और समय ले लीजिए, कोरोना स्लो हो जाएगा, नंबर ऑफ पेशेंट्स थोड़े कम हो जाएंगे, ताकि अपने आप बेड और बढ़ा लें, ऑक्सीजन और खरीद लें, आप बीपेप मशीन्स और खरीद, बाईपेप मशीन्स और खरीद लें। ये सारी जब तैयारी हो जाए फिर आप लॉकडाउन को वो। तो अभी दिल्ली के अंदर जो स्थिति है, दिल्ली में अभी फिलहाल हेल्थ सिस्टम हमारा कंट्रोल में है, लेकिन अगर केसेस मान लीजिए कल को बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, बहुत तेज़ी से बढ़ जाते हैं और हमारे यहाँ बेड नहीं बचते, हमारे यहाँ ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं बचते, आईसीयू नहीं बचते, तो हो सकता है फिर हमें इसको स्लो करने के लिए थोड़े दिन के लिए लॉकडाउन लगाना पड़े, ताकि हम अपनी हेल्थ फैसिलिटीज़ को और ज़्यादा तेज़ी से एक्सपेंड कर सकें। लेकिन लॉकडाउन जो है कोरोना का समाधान नहीं है।
एक दौर था जब कोरोना लगभग पूरी तरह से समाप्ति की ओर था और जनता ने भी ये समझ लिया और मान लिया कि अब डरने की क्या ज़रूरत है। और विशेषकर प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो काम हुआ, वैक्सीन भी आ गई, तो लोग और निश्चिंत हो गए। लापरवाही भी हुई, भीड़ भी इकट्ठी हुई, उत्सव त्योहार शादी विवाह सब प्रारंभ हो गए और इसलिए एक बार कोरोना की लहर फिर से आ गई। विशेषकर हमारे पड़ोसी राज्यों में, महाराष्ट्र में, छत्तीसगढ़ में संक्रमितों की संख्या बहुत बड़ी है और उसका स्वाभाविक रूप से असर मध्य प्रदेश पर भी पड़ना स्वाभाविक था और इसलिए कोरोना की दूसरी पीक आई है, पीक कहिए लहर कहिए, जिसमें तेजी से हमारे सक्रिय प्रकरण बढ़ रहे हैं और पिछले समय जो पीक आई थी उसको बहुत पहले हम पीछे छोड़ चुके हैं। लेकिन हम चिंतित तो हैं, निराश नहीं है, हताश नहीं है। हम तीन तरह की रणनीति हमने बनाई है। एक, मुझे खुशी है कि जनता खुद अवेयर हो रही है मध्य प्रदेश की और अब लोगों ने गंभीरता को समझा है और समझ के ये तय किया है कि हम ज़्यादा भीड़ इकट्ठी नहीं करेंगे। जिन शहरों में ज़्यादा संक्रमण है वहां जनप्रतिनिधियों ने तय किया जनता के साथ मिलके कि हम कोरोना कर्फ्यू का एक कॉन्सेप्ट लेके वो आए हैं कि जिसमें सब कुछ बंद नहीं रहेगा, लेकिन भीड़ इकट्ठी ना हो, कई चीजों को छूट रहेगी, इसलिए स्वस्फूर्त, क्योंकि आत्मानुशासन से ही, जनता की सक्रियता से लॉकडाउन कदापि नहीं, लॉकडाउन कोई उपाय ही नहीं है। मध्य प्रदेश लॉकडाउन नहीं करेगा, अर्थव्यवस्था भी ना बैठे, काम धंधा भी चलता रहे, गरीब की रोजी रोटी भी चलती रहे, ये कोशिश हमारी रहेगी। जिन शहरों में ज़्यादा है संक्रमण, ये कोई मध्य प्रदेश भर का सवाल ही नहीं है, और लोगों ने तय किया कि हम कुछ गतिविधियां नहीं करेंगे।
60 से पैंसठ प्रतिशत मामले हमारे चार बड़े महानगरों अहमदाबाद, सूरत, राजकोट, वडोदरा से ही आ रहे हैं। हमने पिछले साल जो लॉकडाउन इसलिए लगाया था क्योंकि उस समय हमें यह नहीं पता था कि कोविड के सामने कैसे लड़ना है। ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल भी अच्छी तरह से निर्धारित नहीं हो पाए थे। हॉस्पिटल बेड्स की संख्या भी कम थी। लोगों को उस वक्त ट्रेनिंग दी जा रही थी। हमारे पास मास्क भी नहीं थे, पीपीई किट भी नहीं थे, ये सब प्रॉब्लम था। इसलिए पिछले साल लॉकडाउन के कारण हमें पूरा वक्त भी मिल गया, समय भी मिल गया और व्यवस्था को विकसा, विकसित करने के लिए लॉकडाउन से हमें मदद।
पिछले साल जो पीक में अगस्त सितंबर महीने जो पीक था उसमें लगभग अड़तीस सौ हमारे एक दिन में अधिकतम रहा है। अब वो लगभग दस हजार को छू रहा है। ये बड़ी चिंताजनक बात है और इसलिए लगभग हमने 207 कंटेनमेंट जोन घोषित किया हुआ है। अब एक सौ चौवालीस धारा तो लगा ही हुआ है पूरे प्रदेश भर में। उसके अलावा अब दुर्ग है, रायपुर है, बेमेतरा जिले में हमने लॉकडाउन भी घोषित किया है क्योंकि इन्हीं शहरों में ये संख्या बढ़ी है। तो इसलिए जितने भी आवश्यक कार्रवाई है वो हम लोगों ने किया।
नमस्कार, मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।